बिहार में बेरोजगारी वैसे ही बड़ी समस्या है उबर से सिक्षादर भी बिहार की चिंता जनग ही है ऐसे में कई युवा सरकारी नौकरी की तलाश में बैठे रहते हैं खासकर ऐसी नौकरी मिल जाए जिसमें परीक्षा भी ना देनी पड़े और सेक्षनिक योगिता की भी ज्यादा जरूरत ना हो तो सोने पर ये सुहागा होता है ऐसे में मौका अब बिहार के दसवी पास शात्रों को भारतिय डाक विभाग ने दिया है भारतिय डाक विभाग में दसवी पास युवा जो पोस्ट ऑफिस सरकारी नौकरी की तलाश कर रहें उन अभ्यरतियों के लिए इंडिया पोस्ट में 38,926 ग्रामीन डाक सेवक समेत अन्य पदों पर सीधी भरती निकाली गई है इसको लेकर हाली में भारतिय डाक विभाग की तरफ से भारत के सभी राज्यों के अभिरतियों के लिए 38,926 ग्रामीन डाक सेवक अन्य पदों पर न्युक्ती के ल पोस्ट GDS Online.gov.in के माध्यम से अंतिम तारीक से पहले आवेदन भर सकते हैं अब चले जानते हैं इस वेकिंसी के बारे में विस्तार से संस्था का नाम है भारतिय दाक विभाग पद का नाम है ग्रामीन दाक सेवक आवेदन प्रक्रिया ओनलाइन है वही राज्यवार वेकिंस दिल्ली में 60, गुजरात में 1901, हर्याणा में 921, हिमाचल प्रदेश में 1007, जम्मु कश्मीर में 265, जारखंड में 610, करनाटक में 2410, केरिला में 2203, मध्यप्रदेश में 4047, महरास्ट्र में 3026, पंजाब में 979, राजुस्थान में 2390, तमिलाडु में 4310, तिलंगाना में 1226, उत्तर प्रदेश में 303, पंजाब में 963, पद पर आवेदन आमंतृत किये गये हैं, यानि के कुल मिलाकर 38,926 पद पर आवेदन की मांग की गई है, सेक्षनिक योगिता की जानकारी तो हमने पहले ही दे दी है, वहीं उम्रिसीमा की अगर हम अब बात करें, तो अभेर आरक्षित वर्गों के उमिद्वारों को अधिक्तम आयू सीमा में छूट दी जाएगी, हाला कि ध्यान रहे, अभियर्थियों का नरधारित छेत्रिय भाषा पर कमांड होना जरूरी है, यानि कि अब उमिद्वारों को उस भाषा में लिखने, पढ़ने और बोलने में वो सक्षम होने चाहिए, ऐसे में अगर आप भी अपनी महज दसवी पास डिग्री के आधार पर सरकारी नौकरी करने के इच्छा रखते हैं, तो जल्दी करें, क्योंकि आपके पास आवी दिन भढ़ने की आखरी तारीक 5 जून 2022 है, ध्यान रहे, जिन भी अभियर्थियों का चैन इन पदों के लिए किया जाएगा, उसके लिए कुछ मामदंड है, यानि कि अभियर्थियों का चैन मेरिट सूची के आधार पर होगा, जो की देश भर में डाक विभाग के विभिनिस सरकल के अनुसार बनेगी, इस मेरिट लिस्ट के अनुसार उमिद्वारों को संब अभियर्थियों का चैन होगा, उमिद्वारों का चैन बिना परीक्षा या इंटर्व्यू के आधार पर किया जाएगा, जिसके बाद अब उमीद है कि बिहार में दसवी बास अभियर्थी जो नौकरी के तलाश कर रहे हैं, उन्हें इससे काफी मदद मिलेगी, इसके साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद